दोस्तों, दूरदर्शन डीटीएच पर नए चैनल ऐड हो चुके हैं। अगर आप नए चैनलों को ऐड करने में असमर्थ हैं, नए चैनल आप नहीं ऐड कर पा रहे हैं, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप नए चैनलों को देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपके सेटअप बॉक्स में वही पुराने चैनल चल रहे हैं जिसे दोस्तों आप लोग देखना भी नहीं पसंद करते, तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सेटिंग बताऊंगा और उस सेटिंग को अगर आप अपनाते हैं तो आपके पास नए चैनल्स देखने को मिल जाएंगे। नमस्कार, मेरा नाम साहिल है और आप देख रहे हैं sahil free dish YouTube channel. इस वीडियो को दोस्तों कीजिएगा लाइक और चैनल पे आप हमारे नए हैं चैनल को जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब। आइए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं, हमारे हर एक स्टेप को फॉलो कीजिएगा। अगर आपके पास एक भी स्टेप मिस हो गया आपका, तो दोस्तों आपका नहीं हो पाएगा। दोस्तों ध्यान रखिएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको आना होगा एडिट प्रोग्राम में। दोस्तों यहां से हमें सभी चैनल्स को डिलीट ऑल प्रोग्राम पर क्लिक कर देना है और डिलीट हो जाएगा। फिर आपको नंबर दो पर आना है रेडियो चैनल लिस्ट पर। यहां पर भी दोस्तों हमें फिर एडिट प्रोग्राम में आना है मेनू का बटन दाबकर, और फिर हमें डिलीट ऑल रेडियो के चैनल्स करने हैं। जब दोस्तों ये रेडियो के चैनल्स भी डिलीट हो जाएंगे तो दोस्तों हमारे पास बचेगा क्या? दोस्तों हमारे पास कुछ नहीं बचेगा और हम आपको जो बताएंगे वो आपको करना पड़ेगा। दोस्तों अब आपको करना यह है कि आपके सेटअप बॉक्स में सबसे बड़ी बात यह है, ये सीक्रेट सेटिंग है, कोई बताता नहीं है। दोस्तों देश का सबसे बड़ा डीटीएच रिलेटेड यूट्यूब चैनल है, तो ये बता रहा है आपको कि सबसे पहले आपको सिस्टम सेटअप में आना है और दोस्तों आपको यहां पर ओएसडी सेटिंग में ट्रांसपेरेंसी जीरो परसेंट रख लेना है। इसे आप कई एक फॉर्मेट में कर सकते हैं, तो आप यहां पर इसे स्काई कर लीजिए। दोस्तों स्काई कर लेंगे, आपके पास जैसा मेरा आ रहा है वैसे ही आपके पास भी आना स्टार्ट हो जाएगा। ये तो रही बात दोस्तों सेटिंग्स की। अब मैं आपको प्रोग्राम सेटअप में आकर यहां पर सबसे पहले फ्रीक्वेंसी ऐड कर, करना सिखाऊंगा। आपको संतानवे पचास संतानवे पचास आपको फ्रीक्वेंसी ऐड करनी है। उसके बाद दोस्तों आपको अगली फ्रीक्वेंसी ऐड करनी है ग्यारह जीरो नब्बे, ये ट्रांस फ्रीक्वेंसी है। अब आगे आपको यहां पर लिखना है two nine five double zero. हालांकि दोस्तों आप लोगों ने हमारी डिस्क्यूसी स्विच वाली वीडियो नहीं देखी तो देख लीजिएगा, जिसमें हमने आपको बताया है कि L N B two three four डिस्क्यूसी लगाकर, एक से ज्यादा छतरी लगाकर अपने घर के छत पर आप कर सकते हैं। तो आपको ऊपर आई बटन पर भी उस वीडियो का लिंक मिल रहा है और साथ में दोस्तों आपको इस डिस्क्रिप्शन में भी मिल रहा है इस वीडियो के, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। अब दोस्तों हमें करना यह है, इसे ओके करना है।
ओके करेंगे, 18 चैनल हमारे पास यहाँ पर आ जाएंगे। फिर दोस्तों आएंगे यहाँ पर और अब फिर हमें एक फ्रीक्वेंसी ऐड करनी है ग्यारह एक सौ सत्तर और बड़ी सिंपल सिंपल फ्रीक्वेंसियां हैं, याद कर लोगे आप। दोस्तों यहाँ पर 18 चैनल हमें रिसीव होंगे। अब दोस्तों अगली फ्रीक्वेंसी हम यहां पर ऐड करेंगे ग्यारह चार सौ सत्तर। यहां पर भी दोस्तों 18 चैनल रिसीव हो जाएंगे। अगली फ्रीक्वेंसी दोस्तों अब आपको ऐड करनी है यहां पर ग्यारह पांच सौ पचास। यहां पर भी दोस्तों हमें 20 चैनल हमें रिसीव हो जाएंगे। ये देख सकते हैं 20 चैनल रिसीव हो गए। अब दोस्तों अगली फ्रीक्वेंसी हमें ऐड करनी है ग्यारह पांच सौ दस। यहां पर दोस्तों हमें 20 चैनल यहां पर भी रिसीव हो जाएंगे। अब आपको मैं बताता हूं, मेनू बटन आपको दाबना है, टीवी चैनल लिस्ट में आ जाना है और यहां पर दोस्तों आप एक एक चैनल्स की पूरी लिस्ट देख सकते हैं। मैंने वीडियो के हिस्सों को मुझे चलाना नहीं है, सिर्फ आपको चैनल्स के नाम की लिस्ट में दिखा रहा हूं। यहां पर यहां पर आप देख सकते हैं दुनिया भर के नए नए चैनल आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं काफी अच्छे और बेहतरीन चैनल आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों इन सभी चैनलों को आप अपने दूरदर्शन डीटीएच के MPEG2 box में आसानी के साथ देख सकते हैं और इन्हीं चैनलों को आप MPEG 4 में भी देखेंगे, मगर जो एक्स्ट्रा चैनल आपको देखने को मिलते हैं जैसे 500 चैनल वहां पर स्कैनिंग पर आते हैं, लेकिन वो चैनल सारे के सारे एजुकेशनल हैं। तो दोस्तों आपको आपको तो ये वीडियो, आप इस वीडियो के नीचे अगर आप कमेंट करते हैं तो आपको मिल सकता है एचडी सेटअप बॉक्स। साथ में आपको चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करना है, इस वीडियो को लाइक भी करना है। दोस्तों आप कमेंट करेंगे तो जाहिर सी बात है वेरी नाइस नाइस वीडियो जरूर यही आप कमेंट में हमें लिखेंगे, ये मुझे मालूम है, क्योंकि इतनी अच्छी इंफॉर्मेशन बहुत सारे लोगों के पास पुराने ही चैनल चल रहे होते हैं, नए चैनल नहीं आते हैं, तो उन लोगों के लिए दोस्तों ये सप्रेम एक भेंट है। वो अच्छी तरीके से अपने बॉक्स में इसी प्रकार से सेटिंग करके फ्रीक्वेंसियों को डालें, उनके पास नए चैनल देखने को मिल जाएंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।